इदर गॉलियर में कलेक्टर की पत्नी के साथ लूट हो गई कलेक्टर शिवराज वर्मा की पत्नी की चेन लूट ली गई है दरसल उनकी पत्नी उशा सिंग सुभा वाक पर निकली थी और इसी दरान ये पूरा घटना क्रम हुआ सीसी टीवी में हालकी लूट की घटना कैद हो गई है विंटसर हिल्स के पास की घटना कलेक्टर शिवराज वर्मा की पत्नी के साथ चेन स्नेचिंग की वारदात को बाइक सवार बदमाशों ने अंजाम दिया तस्वीरे देखे उमेश पाराशर हमारे साथ इस वक्त फोलाइन पर जुड़ गए है उमेश क्याकोश जानकारी कलेक्टर की पत्नी के साथ ही चेन स्रेचिंग की वारदात को अंजाम दे दिया जी बिल्कुल देखे गवालियर में इस समय बदमासों की होचले कापी बुलंद नजर आ रहे हैं और जो सुबह कलेक्टर की पत्नी की वो मौर्निंग बाग पर गई थी उसी समय जो बाइक सवाल लोटे रहे थे उन्होंने गले से चेन कीज़कर लूटकर मौके से फरार हो गए अलांकि जो भागते हुए जो लोटेरे हैं उनका सामने आया अब से चादार पर पुलिस आरोपियों की तलास में जोड़ी है पूरा मामला यूनिवस्टेटी थाना शेर्च का यह पूरा मामला बताये जा रहा है और बताया जा रहा है कि जब रोज की तरही जो सुबह ये उसा है वो मौर्निंग बाग के लिए जाते थी और जो लोटेरे से वो काफी जिनों से इनके पीशे इनको बाच कर रहे है और यही बज़ा है कि आज सुबह जो लोट की घटना को अंजाम दिया है शुक्री के आपका उमेश फिलाल जानकारी साधा करने के लिए तो ग्वालियर चंबल में इस तरह की घटना है लगातार बढ़ती जा रही है फिलाल बड़ी खबर आपको बता दे के कलेक्टर शिवराज मर्मा की पत्नी के साथ चैन स्नेचिंग की वारदात को अंजाम दिया गया है पॉलस अब मामली की जांच कर रही है